हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? सभी स्टूडेंट के एग्जाम फिनिश्ड हो चुके हैं लगभग लगभग, सिर्फ bcom ऑनर्स sol वालों स्टूडेंट का एग्जाम पेंडिंग है। चाहे स्टूडेंट सेमेस्टर पाँच प्रोग्राम के हो, चाहे सेमेस्टर पाँच ऑनर्स के हो, चाहे सेमेस्टर तीन प्रोग्राम के, सेमेस्टर तीन ऑनर्स के, चाहे आपके सेमेस्टर वन प्रोग्राम ऑनर्स, लगभग सभी के एग्जाम खत्म हो चुके हैं। इन एग्जाम के बीच में हमारे साथ क्या-क्या हैपनिंग हुई और किन-किन चीज़ों को लेके हमने एक फैसला किया था एग्जाम सेंटर के अंदर कि इस बार हम बिल्कुल स्टार्टिंग से पढ़ेंगे और लास्ट टाइम की जैसे गलती नहीं होगी। लास्ट में पढ़ने के बाद जब आप पढ़ रहे थे तो आपके मन में ऐसा ख्याल जरूर आया होगा कि यार काश मैं थोड़े दिन से पहले से पढ़ लेता तो पेपर मेरा काश बहुत अच्छा जाता, पेपर इतना मुश्किल आया नहीं था जो कि मैं सोच रहा था। और भी कई अनेकों ख्याल आए होंगे आपके माइंड में कि यार कम से कम एक घंटा भी अब नेक्स्ट टाइम से मैं निकालूँगा और पढ़ूँगा मैं, क्योंकि ऐसे पढ़ने का फायदा नहीं है। और बहुत सारे बच्चों का पेपर खराब भी गया होगा और वो ये सोच रहे होंगे कि यार पढ़ लेता तो मेरा एग्जाम अच्छा जाता। भले ही हम फ्रेंड सर्कल के अंदर एक मजाक के मूड में बोल देते हैं कि यार मैंने तो कुछ नहीं किया, मैंने तो छोड़ दिया, मैंने तो पढ़ाई नहीं करी, लेकिन अंदर मन की आत्मा जो है ना एक बार जरूर बोलती है यार काश पढ़ लेता तो मेरा शायद आज एग्जाम अच्छा जाता, यार स्टार्टिंग से पढ़ता तो एग्जाम अच्छा जाता। क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस आपने जब प्रैक्टिस किए होंगे तो आपके मन में एक ख्याल रहा होगा कि यार ये क्वेश्चंस कैसे होगा, अगली बार से स्टार्टिंग से पढ़ूँगा और स्टार्टिंग से पढ़ूँगा तो बहुत अच्छा जाएगा। और आप सभी स्टूडेंट, जितने भी स्टूडेंट हैं, आपको एक टैग मिला है स्टूडेंट, तो जब आप स्टूडेंट हैं तो आपको बहुत सारे प्रिविलेजेस मिलती है हर चीज में, तो उसी के अकॉर्डिंग आपका भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी, एक दायित्व है कि आप अच्छे से मन लगा के पढ़ें। अब बहुत सारे बच्चे ग्रेजुएट हो जाएँगे क्योंकि सेमेस्टर सिक्स लास्ट है और बहुत सारे स्टूडेंट आगे अपनी जर्नी स्टार्ट करेंगे। तो मैं हर बच्चों को यही कहना चाहूँगा, देखो पढ़ाई का कोई भी शॉर्टकट नहीं है। जो लास्ट टाइम पे आपने पूछते हो कि एक दिन पहले, दो दिन पहले के सर कुछ इंपॉर्टेंट बता दो, तो मजबूरन मुझे बताना पड़ता है बच्चों को ध्यान में रख के कि यार चलो कम से कम ये पास तो हो जाए। लेकिन मैं मैं जानता हूँ कि मेरा मन तो ऐसा करता है बच्चे से बोल दूँ आप अगली बार पेपर देना। तो ये सारी चीजें को देखते हुए हमने इस बार कोर्स, देखो पेपर चल ही रहा है तो हम बहुत अच्छे बच्चों के रिव्यू आए। अगर मैं आपको कुछ रिव्यू दिखाऊं, देखो टाइम टेबल भी बना दिया है, अगर मैं कुछ स्टूडेंट के रिव्यू दिखाऊं, जैसे कि आपका, इनका कहना है कि सर पेपर अच्छा गया, बहुत अच्छा गया, थैंक यू सो मच। ये स्टार्टिंग से जो बच्चे पढ़ रहे थे मैं उनकी बात कर रहा हूँ। Again sir you help me pass two days, अब लास्ट टाइम पे भी इनका पेपर अच्छा चला गया, लेकिन बाय लक जो बताया वो आ गया, ठीक है ना। लेकिन जो आगे जैसे जैसे पेपर हैं, sir my exam went बहुत अच्छा एग्जाम गया, उसके लिए thank you. वो सारी चीजें देखो, ये बच्चों के कमेंट है जो मेरे पास पढ़ रहे थे। Paper was great, thank to Anuj sir, convey to all question, RP Rastogi से आया, प्लीज इन्फॉर्म। और same with the cost accounting, और बच्चे का कहना है कि ऐसा ही आप मुझे कॉस्ट अकाउंटिंग में भी पढ़ाइएगा सो that अच्छा हो, ठीक है। पेपर ग्रेट गया, सारी चीजें आप देखेंगे। सर आप कमेंट अगर आप पढ़ सकते हैं तो मैं तो देखो, मैं ये नहीं कहना चाहता कि ये जो बच्चे पढ़ रहे थे, मैं बस इतना बताना चाहता हूँ, ये जो आप कमेंट देख रहे हो ना, मैं चाहता हूँ अगली बार मुझे सेम कमेंट आप करो। और ये कब पॉसिबल है? जब आप स्टार्टिंग से पढ़ोगे। प्लीज़ अब मैनेजमेंट अकाउंटिंग का कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक और क्वेश्चन बता देना, पेपर इसका अच्छा गया है जिस तरीके से था। Sir I am fifth semester student financial management, मेरा एग्जाम बहुत अच्छा गया, आज का बहुत अच्छा गया, सर ने जो पढ़ाया था वैसा ही पेपर में आया। इसके बाद आगे सर फिर अगेन वही आपको मैसेज मिलेगा कि पेपर कितने अच्छे गए। इकोनॉमिक्स का पेपर बच्चों का बहुत ही उम्दा गया। तो ये सारी चीज़ें कोई मैनिपुलेशन नहीं है, ये बच्चों के खुद के। आप डाउट का भी देखेंगे कि डाउट के टाइमिंग कॉल करते हैं, वॉइस नोट जाता है, डाउट होता है जो एप्लीकेशंस पे चलता है। सर सेमेस्टर फोर की क्लास कब चलेगी? बच्चों का देखिए डिमांड है कि सर जल्दी से जल्दी क्लास स्टार्ट करो। हमने शायद ही पिछली बार कुछ गलती करी होगी तो वो गलती हम नहीं दोहराना चाहते। कुछ बच्चों ने तो ये चीज़ें देख ली है। इसके बाद देखिए सर पेपर वॉज आपकी वजह से मेरा एफएम का पेपर बहुत अच्छा गया, ढाई घंटे में ही मैंने पेपर को ख़त्म कर लिया, thank you so much. तो ये सारी चीज़ें जो है, ये कमेंट जो आप देख रहे हो कि आ, किस तरीके से जो आपके कमेंट हैं, गाइडेंस, एफर्ट, सारी चीज़ें, तो ये सारी चीज़ें ऐसा नहीं है। मैं बच्चों के मन के भाव आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये कौन से ऐसे बच्चे हैं जो कि ये बोल रहे हैं। मैं ये चाहता हूँ कि आप भी आगे चल के इसी तरीके से, मेरा मन है कि thank, और आप भी बोले कि सर मेरा पेपर तो ये बहुत अच्छा गया है, ठीक है ना। आ, आनंद सर ने बहुत अच्छा पढ़ाया, कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर था, सारे आप देखेंगे। Please convey to the message Anuj sir, मेरा एग्जाम बहुत अच्छा गया, thank you so much. And please convey to the this message, मेरा फाइनेंशियल मैनेजमेंट का एग्जाम। तो ये अलग अलग स्टूडेंट हैं, आप नाम भी आ रहा होगा, ऑल्दो एफएम का एग्जाम बहुत अच्छा गया। तो ये सारी चीजें मैंने कुछ एक मैंने सोचा स्क्रीनशॉट लेके आपसे डिस्कस किया जाए, that's it. तो अगर मैं बात करूं सिंपली कि सर अभी जो आपके सेमेस्टर है ना, आप ध्यान से सुनिएगा, कुछ बच्चों के बोल रहे हैं सर सब्जेक्ट चूज नहीं हुआ, तो मैं उन बच्चों को बोलना चाहूंगा कि आप जो सब्जेक्ट लेंगे वही मिलेगा आपको कॉलेज में। आप एक बार बोलिए तो सही। जैसे अब जो आपके एग्जाम अपकमिंग है वो है आपके सेमेस्टर टू के, और अपकमिंग है सेमेस्टर फोर के, और अपकमिंग है सेमेस्टर सिक्स के। du का तो यही प्रोसीजर होता है। ये बच्चे एनईपी वाले हैं और ये बच्चे एनईपी वाले हैं और ये बच्चे आपके सीबीसीएस वाले हैं, है ना। एनईपी के अंदर अगर हम बात करें तो सबसे महायुद्ध जिसे बोलता हूं, मेरे को तो ऐसा लगता है कॉर्पोरेट अकाउंट सबसे बड़ा टॉपिक ये है। दूसरा कंपनी लॉ जो सेकंड सेमेस्टर के अंदर है आपका, मेन कोर सब्जेक्ट की मैं बात कर रहा हूं। सेमेस्टर फोर में आपका कॉस्ट है सर, इंटरनेशनल बिजनेस है और कुछ में बिजनेस स्टैट्स है ऑनर्स वालों में। सीबीसीएस सेमेस्टर सिक्स में क्या है, एफओआई है और सर ऑनर्स के अंदर जीएसटी है और सर ऑडिट है ऑनर्स के अंदर एंड कॉर्पोरेट गवर्नेंस और मैनेजमेंट अकाउंट है प्रोग्राम के अंदर, सर मैक्रो इकोनॉमिक्स है। तो ये सारे सब्जेक्ट्स हैं और छह के अंदर जिन बच्चों ने लापरवाही करी थी तो उनके एक शायद चार में और या फिर दो में बैक है, तो वो बच्चे भी लेके चल रहे हैं। तो मेरा यही कहना है कि ये सारे के सारे बच्चों के इतने डिमांडिंग थे, जैसे मैंने मैसेज भी पढ़ाया, बच्चे जैसे बोल रहे हैं, बहुत सारे यूट्यूब पे बोल रहे हैं जब कोर्स स्टार्ट होगा तो बताइएगा। तो मैं सिर्फ और सिर्फ ये मैसेज देने आया हूं आपको कि हमारे सारे टाइम टेबल भी डिसाइड हो गए हैं और मैं आप सभी को बोलूंगा कि आप स्टार्टिंग से पढ़ने लगे। अब यूट्यूब जो भी हमारी फैमिली है जो पचास हजार बहुत जल्दी हो जाएगी, वैसे तो बहुत पहले हो जाना चाहिए, लेकिन कुछ बच्चों का थोड़ा सा नेचर अलग रहता है कि यार कोई हम क्यों सबको सब्सक्राइब करें, तो कुछ ऐसा रहता है, तो कोई बात नहीं, हम और हम ऐसा कभी किसी बच्चों को फोर्स नहीं करेंगे कि भाई आप सब्सक्राइब करो नहीं तो ये नहीं तो वो। हर बच्चा मेरे लिए इक्वल है, चाहे एप्लीकेशन पे हो चाहे यूट्यूब पे हो। तो अभी फिलहाल के लिए जो अगर मैं डेट शीट बताऊं, जो लाइव क्लासेस की डेट शीट है वो आपके सामने देखिए डेट शीट है, और डेट शीट कह रहा हूँ सॉरी, ये हमारा टाइम टेबल है जिसको हमने मैनेज किया है। जैसे कि सेमेस्टर टू के अंदर कॉर्पोरेट अकाउंट एमडब्ल्यूएफ में रहेगा छह से सात। अब छह से सात की जो टाइम है वो मैं पढ़ाऊंगा और उनतीस तारीख से बिल्कुल फ्रेश बैच स्टार्ट हो रहा है, यानी मंडे से। तो इसका मतलब जो सब्जेक्ट मैं पढ़ाऊंगा तो उसमें सात बजे का टाइम रहेगा, लेकिन एंडिंग का टाइम नहीं रहेगा। सेमेस्टर वन में तो आप मान के चलो सेमेस्टर वन से तो दस गुना मुश्किल है यहाँ पे अकाउंट्स। मैंने सिलेबस दिखाया भी है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक में दे दूंगा कि क्या सिलेबस था सभी का, वो भी देख लेना। इसके बाद कंपनी लॉ रहेगा, ये भी मैंने कराया है, पूरी वीडियो अच्छे से रिकॉर्ड कर दिया है, कोई दिक्कत नहीं आएगा। कंपनी लॉ तो बोल रहा हूँ कि आप बहुत जल्दी समझ जाओगे, लेकिन कॉर्पोरेट अकाउंट की मैं कुछ भी नहीं बोल सकता। इसके बाद सर सेकंड ईयर के अंदर सेमेस्टर फोर है आपका, जिसके अंदर हम पढ़ेंगे कॉस्ट अकाउंट, प्रोग्राम ऑनर्स, ये टीटीएस सात से आठ रहने वाला है, और बिजनेस स्टैट्स टीटीएस छह से सात रहने वाला है, ये भी ऑनर्स के अंदर है। बिजनेस मैथ्स जिस बच्चे के पास है ये रिकॉर्डेड बैच मिलेगा, जो कि सेमेस्टर फोर पुराने ओल्ड वाले होंगे। इसके बाद सर कॉर्पोरेट अकाउंट जिनका ईआर होगा उसके लिए सर ये कॉर्पोरेट अकाउंट, ये कॉर्पोरेट अकाउंट है सीबीसीएस वालों के लिए, और ये कॉर्पोरेट अकाउंट है सर एनईपी वालों के लिए, ठीक है ना। बैचेस चाहे आपके ईआर के थे चाहे कोई, जिस पे रिकॉर्डेड है वो रिकॉर्डेड बैच रहेगा, उसमें लाइव नहीं होगा। डाउट का प्रोविजन जरूर रहेगा, मैं पहले क्लियर करके चलूं बच्चों को। इसके बाद सर थर्ड ईयर के अंदर GST and custom law Saturday Sunday रहेगा, जो कि पढ़ाएंगे सीए कुशल सर, और इसके अंदर क्या रहेगा, सैटरडे संडे। बहुत बच्चों के मन में एक डाउट है कि सर जो जीएसटी है सैटरडे संडे में सिलेबस कैसे खत्म होगा। वो दो-दो घंटे की क्लास होगी, 8 से 10 बजे तक की क्लास रहेंगी और बड़े आराम से खत्म हो जाना है आपका सिलेबस। एफओआई या फिर आपका एक सेमेस्टर 4 के अंदर भी है, इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट के नाम से है, सेम 7 से 8 रहेगा आपका एमडब्ल्यूएफ। मैनेजमेंट अकाउंट प्रोग्राम के अंदर ये रिकॉर्डेड बैच रहेगा, कुछ एक पार्ट लाइव रहेगा, ये मैं ही कराऊंगा 27 जनवरी से। इसके बाद सर मैक्रो इकोनॉमिक्स एमडब्ल्यूएफ 10:30 से 11:30 मॉर्निंग का ये बैच रखा गया है। इसके साथ साथ कुछ और बैचेस आ रहे हैं, जैसे इंटरनेशनल बिजनेस के, जैसे आपके ऑडिट के, ये बैचेस भी बहुत जल्दी लाइव हो जाएंगे। ये सारे कोर्सेज हमने लॉन्च कर दिए हैं, लगभग लगभग तकरीबन सभी बच्चों को इसमें कवर अप किया गया है। इसी को ध्यान में आपके जो भी थे, अगर आप बात करते हैं सर अभी 26 जनवरी है, रिपब्लिक डे है, आप सभी का एक सक्सेसफुल जर्नी आपके साथ पिछले मेरा, अ, मैं 2012 से जैसे कि मैं पढ़ा रहा हूं तो 12 से 12 साल हो गए 2024, तो 12 साल की जर्नी और मैंने एक्सपीरियंस शेयर किया। और जो बच्चे मेरे से पढ़ रहे होंगे, वेदर उसने कॉर्पोरेट अकाउंट पढ़ा हो, चाहे आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट पढ़ा हो, चाहे इनकम टैक्स पढ़ा हो, उनका जो शुरू से पढ़ रहे हैं ना मेरे साथ, उनका एक जवाब जरूर आता है कि सर जैसा कराया वैसा ही पेपर आया। तो जैसा कराया वैसा ही पेपर आया, सिर्फ इसी वजह से पॉसिबल हो सकता है जो मेरी 12 साल की जर्नी है दिल्ली यूनिवर्सिटी के साथ कि कैसा पेपर आएगा नहीं आएगा, उसी को मद्देनजर रखते हुए ये सारी की सारी चीजें बताई जा रही है। और ऐसा नहीं है कि पेपर जो मैंने कराया वही आया, मुझे एज अ एक्सपीरियंस मैं बात करूं कि एक आइडिया हो जाता है। हम अमूमन इतने टाइम से आप एक ही चीज को बार-बार अगर पढ़ते हो तो आपको खुद आइडिया हो जाएगा, अरे यार इसमें से तो ये आएगा। तो आप न्यू आते हो तो आपको कुछ भी नहीं पता होता कि क्या सिलेबस में क्या रहेगा नहीं रहेगा। तो उस वजह से मैं जो भी टॉपिक कराऊंगा, कॉस्ट अकाउंटिंग के बैचेस हो जाए, चाहे आपके सारे बैचेस के बुक्स वगैरह सारी चीजें जो है कोर्स के अंदर अनाउंस कर दिया गया है। 26 तारीख से आपके बैचेस जो है एक आज से ही, टुडे से ही, कल 26 है तो आज से ही मैंने इसका क्या करा है कि सभी बच्चों का रजिस्ट्रेशन चालू कर दिया है सेल। अभी डिस्काउंटिंग प्राइस, क्योंकि हर बच्चा कम से कम 2 सब्जेक्ट लेता है, तो हालांकि 2 सब्जेक्ट का कॉस्ट जो है ना वो 650 रुपए के हिसाब से 1300 रुपए पड़ता है, बट अभी फिलहाल इंडिपेंडेंस डे, रिपब्लिक डे पे आप आते हैं तो 949 का ईच आपको कॉम्बो पड़ जाएगा। ये 2 सब्जेक्ट की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना, 2 सब्जेक्ट। अब अगर कोई बच्चा एक सब्जेक्ट लेता है तो उसको उसका हाफ लगा सकते हो। सब्जेक्ट कैसे ज्वाइन करना है, आपको सिंपल सा डिस्क्रिप्शन में जाना है। डिस्क्रिप्शन जो है वहां पे WhatsApp नंबर गिवन है एक, आपको उस पर कम्युनिकेशन करना है और आप कर सकते हो। जितनी जल्दी हो सकता है आप परचेज, क्योंकि अभी प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग के बहुत बच्चे का अभी एग्जाम है, वो कह रहे हैं सर मुझे वो बैच चाहिए, तो मैं आप अभी भी जाके वहां पे पूछेंगे तो मैंने मना कर दिया, वो बैच फुल हो चुका है, उसमें अब एडमिशन हो ही नहीं रहा प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग के अंदर। Same as it is in subjects के भी जैसे ही बैच फुल हो जाएंगे तो इसके अंदर एडमिशन क्लोज हो जाएगा, क्योंकि एक लिमिटेड स्टूडेंट रखते हैं जिसके अंदर हमें डाउट भी लेना होता है सभी को देखते हुए।
अब रही बात सर यूट्यूब की बात करें, यूट्यूब पे वीडियो एक बार पहले लाइव का थोड़ा सा शेड्यूल सेटल हो जाए, फिर धीरे धीरे हम यूट्यूब पे भी डालने लग जाएंगे। लेकिन मेरा फ्रेंडली अगर मैं कहूँ गाइडेंस गाइडलाइन यही रहेगा कि भाई यूट्यूब के ऊपर आपको वीडियो ढूंढने में बड़ी परेशानी होगी। कॉस्ट अकाउंट मैं पिछले कितने सालों से पढ़ा रहा हूं, तो आप जब एक चैप्टर ढूंढोगे तो सेम सेम वीडियो मिल जाएगी जिसमें कंफ्यूजन हो जाती है आपको। तो इसलिए मैं कहूंगा एप्लीकेशन पे बिल्कुल सिस्टमेटिक रहेगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाले। और जिन बच्चों के इंटरनल एग्जाम है, F O I fundamental of investment को छोड़ के बाकी जिन बच्चों के इंटरनल एग्जाम होंगे उसको पहले ही प्रोवाइड कर दिया जाएगा इंटरनल एग्जाम का। कोशिश रहेगा एफ ओ आई का भी प्रोवाइड कर दिया जाए। तो बस आपको यही बताना था, होपफुली आपको समझ में आ गया होगा टाइम टेबल वगैरह सारी चीजें। तो इसी तरीके से नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन दूंगा, आज से स्टार्ट है, आप लिंक पे जाके पूछ सकते हैं और कूपन कोड वहां पे आपको दे दिया जाएगा। और बोल आप यूट्यूब पे बोलेंगे कि इन्फॉर्मेशन आई थी वहां से कर रहे हैं, तो आपको बड़े इजीली जो है सिंपल तरीके से आप बाय कर लेंगे। बहुत सारे ऑप्शंस होता है और आगे बढ़ सकते हैं। और यूट्यूब पे वीडियो रोल ओवर धीरे धीरे हम डालना चालू करेंगे धीरे धीरे। लेकिन बस दिक्कत ये रहती है यूट्यूब पे कि उसमें कई बार एग्जाम जैसे फाइनेंशियल मैनेजमेंट के कुछ चैप्टर रह गए थे, तो उससे बच्चों को काफ़ी दिक्कत हुआ और नुकसान भी हुआ कहीं ना कहीं, मैं मानता हूँ। तो वो डालने में, क्योंकि एडिटिंग करने का मेरा ही काम रहता है, एक टीम है वो कई बार छुट्टी पे चले जाता है, तो वो थोड़ा सा प्रोसेस डिले हो जाता है। एप्लीकेशन पे क्या होता है, एक बार लाइव गए, लाइव जाने के बाद हैंड टू हैंड रिकॉर्ड हो जाता है, मुझे उसमें ज़्यादा ऑटोमेटिक ऑटोमेशन है, ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ता, तो इसी के वजह से थोड़ा सा डिले हो गया। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। होपफुली आपको सारी बातें समझ में आई होगी कि कब से पढ़ना है, नहीं पढ़ना है। लास्ट डिसीजन आपका होगा कि आपको स्टार्ट कब से करना है। ठीक है, थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।